यो व्हाट्स अप गाइस, कैसे आप सभी लोग? Welcome back to another game play video. तो आज हम लोग खेलने जा रहे हैं ice scream 3, वही horror गेम जिसमें एक आइसक्रीम वाले UNCLE ice cream बेचने के बहाने बच्चों को किडनैप करके एक केज में बंद कर देते हैं। Welcome guys to the ice scream 3। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, अभी हम लोग अपने बेंच पे बैठ के पढ़ाई कर रहे हैं और शायद से पढ़ाई खत्म हो गई। Hey, take a look around by sliding a finger on the screen. Okay, तो अभी ये गेम वाले हमें कंट्रोल सिखा रहे हैं। शायद से इन्हें मालूम नहीं है कि हमने इनका chapter 1 and chapter 2 and कर दिया है। बाकी हाँ, <laughs> अभी थोड़ा सा गेम पे फोकस करते हैं। Now approach the door and press the interact button. वैसे एक सेकेंड, मुझे कमाल की चीज दिख गई है, मैं डोर की तरफ नहीं जाऊंगा क्योंकि यहाँ पर एक स्लिंग शॉट पड़ा हुआ है। Let's go, ये आगे चल के काम आने वाला है। फिलहाल डोर ओपन करते हैं, इसको मैं नीचे गिरा देता हूँ क्योंकि हमेशा हम लोग इस विंडो से बाहर देखते थे, बट आज शायद से विंडो बंद है। Find the key to the main door to get out. Okay, तो अपने घर में कोई भी नहीं है शायद से, और हमें बाहर निकलने का रास्ता ढूंढना है क्योंकि हमारे पेरेंट्स हमें घर में बंद करके गए हैं। क्या वाव, क्या प्यारा सा किचन बना हुआ है और मस्त म्यूजिक बज रहा है घर में। बट हाँ, हमें तो घर से बाहर जाना है अपने दोस्तों के साथ खेलने के लिए, और बाहर जाने के लिए मुझे मेन डोर की चाबी ढूंढनी होगी। शायद से यही मेन डोर है ना। You need the home key to get out. Okay, यही मेन डोर है। हाँ, चाबी कहाँ पर छुपाई होगी मेरे पेरेंट्स ने? तो ये है अपनी फैमिली। ओके, तो ये हम है, ठीक है, let's go. मुझे पता चल गया ये हमारा डॉग है जो कि मुझे कभी अपने घर में दिखा नहीं। Let's go, यहाँ से भी हमें कोई चाबी भी मिल चुकी है। You already have it, now use it to open the front door. Let's go, जल्दी से इसे ओपन करते हैं। और हमेशा की तरह आज भी रॉड यहां पर आ चुका है। और वेट, ये माइक कहां जा रहा है भाई?
Hey, you!
Yeah, you tell me, sweet little boy.
इसने कोई तगड़ा वेपन बना रखा है ना।
Yes, you!
ये क्या है?
I know you have Liz, and I want you to release her.
Liz, I think you're confused, boy.
नहीं, उसको <laughs> उसको रेस्क्यू करवा लिया था हमने।
<laughs>
No, I know it's you. I saw her in the trunk of your dirty van. If you don't release it, I'm gonna fry your brain with this shotgun that I made myself.
प्रॉब्लम होएगी। जिन लोगों ने लास्ट एपिसोड देखा उनको समझ आ रहा होगा सब कुछ। इससे पहले इसने एक लड़की को किडनैप करा था ना, और वो लड़की इस लड़की की क्रश <laughs> मतलब हाँ सही में इस गेम की स्टोरी लाइन में।
Do you really think I know who you're talking about, huh? I don't remember the names of all the children I capture, you idiot!
और अभी ये इससे बदला लेने आया।
Stupid boy! You have the guts to face me, huh?
अगला नंबर इसी का लगना था, सीधी सी बात है।
But you're not fat to be useful to me.
पंगे लेने गया भाई उससे, क्योंकि एक तरीके से उसने उसकी क्रश को किडनैप किया था, बट उसे मालूम नहीं कि हमने उसे ऑलरेडी रेस्क्यू करवा लिया है।
<gasps> Wait a second. There's an easy solution to that. Open up and say, ah.
आ, छोड़ दे भाई इसको, क्या ही छोड़ेगा, छोड़ देगा तो गेम ही क्या रह जाएगी।
Perfect landing.
बहुत ही बढ़िया, अच्छे से किडनैप कर, मैं आ रहा हूँ छुड़ाने। लेट्स गो पे भाई सब कोई पुरानी बासी आइसक्रीम खिला दी क्या?
Done.
<laughs> इसको स्वाद भी नहीं आया कोई।
Wow. Very tasty ice cream.
<laughs> टेस्टी।
I don't know why you did this, but
<laughs> मत Okay वो आइसक्रीम तो टेस्टी थी बट मैं यही बोलने जा रहा था।
I'm gonna exterminate you. Oh, hello, chubby boy.
chubby boy मैं यही बोलने जा रहा था कि ये आइसक्रीम वाला ना मोटे बंदों को kidnap करता है, मोटे बच्चों को।
Now you're chump and flubby just like I like it.
ये पतला था बट आइसक्रीम खिला के उसने उसे पहले मोटा सा कर दिया और उसके बाद किडनैप कर लिया। You must help Mike find a hiding place near the van and avoid being captured by the ice cream maker. Okay, एक ये अपना डॉग हाउस ही है जहां पर मैं छुप सकता हूं ना। Press the hide button. Okay, मैं छुप गया हूं इसके अंदर। और सामने वो जो
I'm going to kill some kids today.
इसको केज के अंदर बंद कर दिया इसने।
I'm looking for the chump clubby one.
Okay, अभी ये बाहर आ रहा है।
I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
map इसकी जेब से गिर चुका है। ये मैप से हमें पता चल जाएगा कि आखिर हम लोग कहाँ कहाँ पर जाकर रोड का सामान इकट्ठा करके उस केज की चाबी ढूंढ सकते हैं। मतलब चैप्टर दो चैप्टर एंड कर दिया तो इतना तो मुझे पता चल ही चुका है। फिलहाल अगर अभी मैं इस वैन के पास जाऊंगा तो कभी भी बाहर आ सकता है। लेकिन मैंने इस बारी एक चीज़ नोटिस करी कि हमेशा इसकी वैन में ऐसा कुछ नहीं होता, बट इस बारी एक ये नम पैड वाला लॉक लगा है। It seems the van has lock, you will need to destroy it, get the rifle that. Oh Mike ने जो गन बनाई है थर्मल वाली है ना, ओके मुझको इस पे एम करना है और उसे तोड़ना। ओह wait, well done, now take the map. Okay okay ठीक है, मुझे मैप उठाकर इस वैन में सेट करना है। गाइस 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 गाइस, मैं बस लेफ्ट में चेक करने गया था कि आखिरकार रोड कहाँ पे है, और वो जस्ट आ ही रहा था इस तरफ में। वो तो सही है कि मैंने उस पर ध्यान दे लिया। जब तक ये अपनी क्लोज है मैं इस मैप को लगाकर यहाँ से भाग नहीं सकता, ये बहुत ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम कर देगा। फिलहाल अभी मैंने मैप लगा दिया है, मैं थोड़ी देर के लिए इधर आके बैठ जाता हूँ। क्या वो गया? ओके, वो जा चुका है यहाँ से। थोड़ा सा और क्राउच करके चलते हैं। वैन के नीचे का मैं देख नहीं पा रहा हूँ। Let's go, अभी यहाँ पर कोई नहीं है। वैन में मैं आ चुका हूँ और अभी सबसे पहले मुझे कहाँ जाना चाहिए? Shopping centre, metro station, circus नहीं, शो मेट्रो स्टेशन चलते हैं। क्या पता यहाँ पर कुछ खास चीज हमें देखने को मिल जाए। नेक्स्ट स्टॉप मेट्रो स्टेशन। हम लोग यहाँ पर पहुंच चुके हैं इस वैन में बैठ के, और वैन को उल्टा ला के पार्क करा है। ओके ये भी ठीक है। फिलहाल अभी जल्दी से मैं यहाँ से ओ ये एक सेकेंड, हम लोग हमेशा इस गेट से बाहर निकलते थे और आज मैं इस तरफ आया और ये ड्राइवर गेट कैसे ओपन हो गए? कभी नहीं ओपन, पूरा ओपन हो, ये पूरा ओपन नहीं हो रहा। फिलहाल एक इलेक्ट्रोगन है जो कि यहाँ पर पड़ी हुई है, बट अभी ये अपने किसी काम के नहीं है क्योंकि इसको अच्छा को अच्छा ये बोला मैं दो मिनट चुप बैठ, मैं इसी की चाबी ढूंढ रहा हूँ। मेरे को केज की की ढूंढनी होगी, जो पैडलॉक इसके अंदर लगा हुआ है इसकी की ढूंढनी होगी, तभी हम लोग इसे यहाँ से बाहर निकाल पाएंगे। फिलहाल अभी मैं इस मेट्रो स्टेशन पे आ चुका हूँ। जल्दी से हम लोग यहाँ पर अंदर चलकर देखते हैं आखिरकार ये कैसे जगह है। वैसे देखने में काफ़ी ज़्यादा horror सी लग रही है, सही बताऊँ तो। यहाँ पर राइट में तो नो एंट्री बंद हो रखा है। You need something to break this fence.
यानी हम लोग इसको तोड़ सकते हैं। बस मुझे कुछ ऐसी चीज़ ढूंढनी होगी जिसके थ्रू इसे तोड़ा जा सकता है। फिलहाल ये तो यहाँ पर भी है, रुक जाओ, मुझे पहले पीछे भागना होगा और इधर से तो भागने का रास्ता भी नहीं है। एक सेकंड, थोड़ी देर चुपचाप इधर बैठ जाता हूँ, शायद से वो इधर को नहीं आएगा। थोड़ा सा आगे जाके देखते हैं। ओह मामला ठंडा है, मामला ठंडा है, फुल एकदम चेला गया गया, हे हेलो, गया गया गया। पहले इसको थोड़ा आगे जाने देते हैं। I think अभी वो काफ़ी ज़्यादा आगे जा चुका होगा। मैं धीरे धीरे एकदम आगे बढ़ने वाला हूँ, क्योंकि अगर वो आगे नहीं गया होगा तो मेरे भी जल्दी जाने का वहाँ कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि मैं उसे क्रॉस नहीं कर सकता हूँ। उसके अगल बगल से जाऊँगा मुझे पकड़ के कूट डालेगा। चले जा भाई, एक दो तीन, हाँ वो, वो, वो भी काफ़ी ज़्यादा आगे जा चुका है। यहाँ पर भाई दो से तीन रेलवे ट्रैक गए हुए हैं, जिसमें से पता नहीं ट्रेन आती या नहीं आती, मुझे कोई आइडिया नहीं। अगर ट्रेन आती होगी तो मैं ट्रेन में बैठ के भाग जाऊंगा, लेकिन मुझे भागना थोड़ी है, मुझे अपने दोस्त को बचाना। ओ वेट, ये एक डोर था जिसे मैंने ओपन कर दिया और अभी मैं शायद से रेलवे ट्रैक पे उतर सकता हूँ। Let's go, ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया चीज़ है। एक बारी ना मैं, मैं एक बारी पहले ऊपर चल, मैं यहाँ से ऊपर, मैं ऊपर कहाँ से जाऊँगा? ओ इसने देख लिया, मैं ऊपर गेट बंद कर दूंगा। ओ नहीं, उसने तो पीछे वाला गेट खोल लिया। ये कहाँ जा रहा है? एक सेकंड, नहीं नहीं नहीं, ऐसा मत कर भाई, हेलो। वो उसके अंदर चला गया और अभी ये वाला गेट खोल। ओके मैं समझ गया, आ जा तेरी ऐसी की तैसी, मुझे सिखाएगा गेम। इसकी, इसको खोलो, इसको खोलो, खुल जा खुल जा। <laughs> ओके अभी मैं इसे खोल के एक दूसरी साइड पर आ चुका हूँ और शायद से मैं सेफ हूँ या फिर नहीं, मुझे कोई आइडिया नहीं है। बाकी आगे का रास्ता बंद है, यहाँ पर मैं छुप सकता हूँ। भाई वो यहीं पर आ रहा था, बट जैसे तैसे तुम्हारा भाई बच चुका है इस दो कोड़ी के आदमी से। Let's go, उसने अभी तक मुझे नहीं देखा था, बट अभी देख लिया है। ये ओपन करो, ओपन करो। अरे ये ओपन क्यों नहीं हो रहा है? अरे भाई नहीं नहीं, मैं, मैं हुई नहीं, मैं हुई नहीं। वेट, आ रहा है क्या? नहीं आ रहा, नहीं आ रहा, मामला शांत है, पूरा मामला शांत है। बट अगर वो देखेगा तो प्रॉब्लम हो जाएगी, और प्रॉब्लम हो गई। तू राइट से आ रहा है ना, मैं लेफ्ट से जाऊं? हाँ ठीक है। <laughs> ये तो बहुत सिंपल था, पहले बताया था मैं, आराम से खाली पीली टेंशन ले रहा हूँ। आ जा, आ जा आराम से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिलहाल सामने एक रूम है, इस रूम के अंदर जाकर अगर मैं छू, ओह यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जिसके अंदर मैं, मैं फंस गया, मैं फंस गया, फंस इसके अंदर मैं छुप सकता हूँ क्या? ओह वेट, ये तो मुझे पता ही नहीं था। <laughs> Let's go. मैं सही टाइम पर आकर इसके अंदर छुप गया और मैं निकलने की सोच रहा था, बट वो तुरंत अंदर आ गया। अभी मामला क्लियर है। आ, मैं उठ सकता हूँ ना? उसको थोड़ा दूर जाने देते हैं। मुझे अभी बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करनी है, मैं सही बता रहा हूँ। इसको वापस नहीं, इसको खुले रहने दो, बंद करूंगा आवाज़ होगी। बाकी यहाँ पर ये क्या है? हाइड्रोलिक जैक। हाइड्रोलिक जैक अपने किस काम आने वाला है भाई? हाइड्रोलिक जैक कहाँ यूज़ होता है यार ये सब? मेरे को कुछ कार वार को लिफ्ट करने के काम आता है ये, बट मुझे कोई आइडिया नहीं है क्या है। यहाँ पर कुछ पड़ा हुआ है, वुड एंड ग्रीन हॉर्स, ये क्या चीज़ है भाई? एक सेकेंड, इसकी ट्रेन आ रही है क्या? ओबे You hit road, हाँ? You hit road, he will be unconscious for one minute. मैंने कब रोड को मारा? और वो ट्रेन कहाँ से? इसने मेरे को फ्रिज में बंद कर दिया लाके। ओ भाई, इसने हमेशा की तरह मुझे अपने सीक्रेट बंकर में लाके बंद कर दिया और मैंने रोड को मार दिया तो वो यहाँ कर क्या रहा है? मुझे तो ये नहीं समझ आ रहा। बाकी मुझे भी यहाँ से escape करना होगा। ये वाला गेट नहीं खुलने वाला है, ये वाली विंडो भी हमेशा की तरह नहीं खुलेगी, इस पर एक प्लैंक लगा हुआ है। ये वाला शटर आता ओपन है, यहाँ पर रोप है, रोप है तो मुझे कोई कटर ढूंढना होगा, शायद कुछ नेल कटर टाइप कुछ भी मेरे को मिल जाए धार वाला आइटम, शायद उससे से कुछ होने वाला है। यहाँ पर काफी सारे ड्रॉर्स हैं, इट्स लॉक्ड। यहाँ पर भी नीचे एक ड्रॉर है, ये सारे के सारे मैं ओपन। ओ वेट वेट वेट, एक सेकंड एक सेकंड, ये तो सीजर पड़ी हुई है, लेट्स गो। तुम्हारे भाई ने एक मिनट में चीज पता कर ली, फटाफट से इसे ओपन कर देते हैं, सारी की सारी सीजर काट के ओपन हो जा। इस सीजर को अपने साथ रखते हैं, शायद कहीं ना कहीं काम आए, एटलीस्ट साउंड करने के ही काम आ जाएगी। ओ भाई वो सो रहा है सामने, निकलो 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 निकलो, भैंस की बहुत ही गंदा पीटेगा। बैठ बैठ बैठ। हाँ तो वापस अभी मैं वहां नहीं जाने वाला, मुझे उस रेलवे स्टेशन पे कुछ भी काम का नहीं मिला है। मेरे को तो समझ ही नहीं आया ट्रेन कब में आ गई। शॉपिंग सेंटर पे चलते हैं फटाफट से, लेट्स गो। फिलहाल अभी हम लोग अपनी वैन लेकर शॉपिंग सेंटर पे आ चुके हैं। ये तो काफी ज्यादा बड़ा है बट शायद रात का टाइम है, इस वजह से ये पूरा का पूरा बंद है। फाइनली हम लोग अपनी वैन लेकर यहाँ पहुंच चुके हैं। सीजर को फिलहाल मैं अपनी वैन में ही रखता हूँ क्योंकि अगर मैं मरूंगा तो ये खो जाएगी। हो वेट, ये बहुत ज़्यादा बड़ा है तो हमें कोई ज़्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं है। अगर रोड हमारे पीछे पड़ता है तो मेरे पास भागने के लिए बहुत ज़्यादा जगह है। और ऊपर वाले फ्लोर पे भी मेरे को यहाँ पर ना कुछ ना कुछ तो ढूंढना पड़ेगा। इधर कुछ फिश घूम रही है जिसमें से एक फिश थोड़ी सी गोल्ड हो रखी है, मतलब चमक सी रही है, पता नहीं इसका कोई यूज़ है या फिर नहीं। यहाँ पर ये जितने भी शटर्स हैं काफ़ी अच्छे से लॉक है, मैं किसी एक को भी ओपन नहीं कर पा रहा हूँ, ना ही मैं उन्हें एक्सेस कर पा रहा हूँ। फिलहाल यहाँ पे काफ़ी सारी चेयर्स है बट मैं इनको भी यूज़ नहीं कर सकता हूँ। ओ एक सेकेंड, ये जो चीज़ है शायद कोई मशीन है
Hey, ¿qué pedo contigo, hombrecito? Why are you making so much noise?
या
I don't know what that weird man of yours.
मैं वेट, मैंने कब शोर करा?
You know I see you on the cameras, ¿verdad? You want me to call the police?
Okay no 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 no, police वुलिस को बुलाने की जरूरत नहीं है।
No manches, güey.
ये मेरे को कहीं से देख रहा है कोई बंदा।
The truth is that I hate my job. I could be somewhere more bonito.
hmm,
Ah, break everything you want, hombrecito.
इसकी लैंग्वेज मेरे को सही से समझ नहीं आ रही।
Let's see if this way, with a little luck, I get fired.
Everything you want boy let's okay.
<laughs> Vuelve pronto.
तो फिर अभी मुझे करना क्या होगा?
Hey, hombrecito, let's make a deal. If you manage to go through all the cameras in record time, I will give you a prize.
Yes okay Price, ठीक है।
Don't judge me. I need some entertainment. When you are ready, come here and speak with me again.
अबे यार ओके ओके, नहीं हाँ अभी अभी बता, अभी बता।
इसको ये मेरे को कोई चैलेंज देना चाह रहा है और ये कह रहा है कि ये शायद से सिक्योरिटी गार्ड है यहाँ का, जो कि कैमरास के थ्रू हमें देख रहा है। और ये कह रहा है कि ये देखो इतने सारे जो कैमरास लगे हुए हैं ना, ये इसके थ्रू हमें देख रहा है और ये कह रहा है कि मैं रात में बोर हो रहा हूँ, मुझे थोड़ा टाइम पास वगैरह, मतलब इसे एंटरटेनमेंट चाहिए, जिस वजह से कह रहा है कि मैं तुम्हें एक चैलेंज दूंगा, वो चैलेंज तुम कंप्लीट करो और उसके बदले तुम्हें प्राइज़ मिलेगा। हो सकता है वो प्राइज़ में चाबी हो, जिस चाबी के थ्रू हम लोग उसे बचा लें, सिंपल। अबे तू जाना क्यों चेप हो रखा है मेरे से जब से देख रहा हूँ। हाँ तो अभी बस मुझे वाला बटन प्रेस करना है और शायद से चैलेंज स्टार्ट हो जाएगा क्या। Let's go, ready set go. Yes मैं रेडी हूँ, स्टार्ट। ओके मेरे पास 74 सेकंड्स है और मुझे इन हरे डॉट को, ओ तो भी मुझे बस यहाँ पर दौड़ना है और इन हरे डॉट्स को डॉट्स को एक लिमिटेड टाइम पे टच करते जाना है। Let's go. पता नहीं ऐसे कितने आने वाले हैं भाई। हेलो, एक के बाद एक आया जा रहा है। जैसे कि मान लो मैंने ये वाला लिया, ये मेरे को लग रहा है कि पूरे के पूरे मॉल का चक्कर लगवाने वाला है हमें। चलो कोई दिक्कत की बात नहीं, पूरे शॉपिंग सेंटर का राउंड काट लेंगे। ओके यहाँ से भी मैं मुड़ता हूँ। ऊपर वाले फर्स्ट फ्लोर के तो मैंने काफी सारे राउंड्स काट लिए हैं, मीन्स एक पूरा राउंड काट लिया और अभी मैं ऊपर से उतर के नीचे भी आ चुका हूँ। यहाँ भी चलते हैं। गाइस ऑनेस्टली बता रहा हूँ मुझे कुछ नहीं समझ आ रहा। यहाँ पर एक के बाद एक चेक पॉइंट्स आए जा रहे हैं, मैं उन्हें टच करता जा रहा हूँ। शायद मुझे बहुत तेज भागना होगा, बट अपनी मैक्स स्पीड यही है। तो या फिर कुछ ऐसी कोई चीज़ तो नहीं ढूंढनी जिसके थ्रू मैं तेज चल पाऊँ, या फिर कुछ रोलर स्केटर टाइप हमें मिल जाए, क्योंकि ये जो चीज़ बनी है ना ये कुछ उसी टाइप के चीज़ों के लिए बनी है। यार इन horror गेम में ना सोचना बहुत ज़्यादा पड़ता है बेफालतू का। बाकी हाँ मैंने ना ऊपर एक ये वाली शॉप देखी थी, कहाँ चली गई? हाँ उधर ना शॉप का वो खुला, ओ बे यार ये रॉड हर तरफ से मेरे पास आए जा रहा है। मुझे फटाफट से ना ऊपर चलना होगा उससे पहले कि ये मेरे पास आए। ऑल राइट, तो अभी फिलहाल मैं इन स्टेयर्स का यूज़ करके फर्स्ट फ्लोर पर आ चुका हूँ और वो रही सामने शॉप जिसमें ग्लास लगा हुआ है। शायद उस शॉप के अंदर मैं जा सकता हूँ, बट उससे पहले आप लोग एक बार ये देखो, इस शॉप का ये सारे शटर्स का कलर सेम है, बट इसका थोड़ा सा अलग है क्योंकि हम लोग इसे एक्सेस कर सकते हैं। डोर इसे मैंने ओपन करा, गैप है यहाँ पर, नीचे से जाऊंगा। Looks like you need some tool to lift this blind, let's go. मुझे समझ आ गया अभी मुझे कौन सा टूल चाहिए होगा। गाइस वो जो हमें रेलवे स्टेशन पे एक जैक नहीं मिला था जिसे मैं कह रहा था कार लिफ्ट करने के काम आता है, उससे एक्चुअली हम लोग हर एक चीज़ लिफ्ट कर सकते हैं ना ऊपर। तो शायद से वो टूल अभी मुझे यहाँ पर लाके लगाना होगा। वहाँ पर एक मोटो स्पोर्ट का था वो, उसमें से शायद हमें कोई बाइक मिलने वाली है और उस बाइक के थ्रू हम लोग ये वाला चैलेंज कंप्लीट कर सकते हैं। शायद ये तुक्के भेड़े हैं मैंने, बट ऐसा भी कुछ हो सकता है। ये, ये गुड टाइम नहीं है। रोड आ रहा है कि अबे यार तू आ जा पहले। तो जैसे तैसे मैं उससे पीछे छुड़ा के वापस से आ चुका हूँ अपनी वैन में। इसका गेट बंद करते हैं और अभी जल्दी से मैं चलता हूँ मेट्रो स्टेशन पे। ओके तो अभी मैं वापस आ चुका हूँ मेट्रो स्टेशन पे और भागता हुआ जा रहा हूँ सीधा उस जगह पे जहां पर मुझे ट्रेन ने ठोका था, क्योंकि सीधी सी बात है उधर हमें ट्रेन ने ठोका था तो हमारा जो वो जैक है वो भी वहीं पर ड्रॉप हुआ होगा। फिलहाल इस मेट्रो के थ्रू मैं आर पार जा सकता हूँ। Let's go, gate open हो जाए यार जल्दी से। ठीक है तो अभी फटाफट से ना मुझे इस जैक को उठा लेना चाहिए। बाकी यार ये क्या चीज़ थी मुझे समझ नहीं आया, मैं इसे बार बार उठा नहीं पा रहा हूँ। ओ वेट, फिर से ट्रेन, एक सेकंड, भैंस की You hit road and he will be unconscious for one minute. <laughs> Okay तो भी मैं शायद कुछ समझा। एक मिनट में दोबारा ट्राई करता हूँ। ये है वुडन ग्रीन हॉर्स। मान लो मैं इसे जैसे उठाने का ट्राई करूंगा वापस ट्रेन आ जाएगा। ओह my God, अभी मैं समझा ये क्या सीन है। मतलब कि अगर मुझे ये वुडन ग्रीन हॉर्स उठाना है, पता नहीं ये शायद बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उसके लिए मुझे यहाँ पर रेलवे ट्रैक को मतलब शिफ्ट करना होगा दूसरी वाली साइड पे, ताकि जो सामने से मेट्रो आ रही है, रेलवे ट्रैक नहीं मेट्रो ट्रैक जो भी हो, वो इस वाले ट्रैक पे चले जाए और हम लोग इसे ईजिली एक्सेस कर पाएँ। बट वो करने के लिए मुझे लीवर चाहिए होगा, बट ये लीवर शायद से इधर है क्या? मैं इसके उधर नहीं जा सकता ना। आ, मुझे लग ही रहा था इतना ईजी नहीं होगा, और मैं समझ गया वहाँ पर वो लिखा था ना कि हमें कुछ चाहिए होगा उसे ब्रॉक करने के लिए, वो वही है। फिलहाल अभी ये सो रहा है, इसको एक बारी और ट्रेन चढ़ा देता हूँ इसके ऊपर, इसकी ऐसे की तैसी। भागो भागो भागो, आगे ट्रेन तेरी निकल यहाँ से। <laughs> दोबारा से एक मिनट के <laughs> ये भी ठीक है, let's go. फिलहाल यहाँ पर एक बॉक्स पड़ा हुआ लिड, इसमें कुछ शूज़ पड़े हुए हैं और, और यहाँ पर कुछ काम का सामान, कुछ बॉटल वगैरह। भाई कितना गंद मचा रखा है यार इस जगह पर। ओ ये हैट पड़े हुए। फिलहाल अभी मुझे ये क्लैंप ले जा, ये जैक ले जाना है, मुझे इसका यूज़ पता है कहाँ है। हाँ तो मैं यही कह रहा था दूर से कि हमें ये तोड़ना पड़ेगा, तभी हम लोग इस वाले रास्ते से उस पार जाएंगे। बट मुझे कोई आइडिया नहीं इसको तोड़ने के लिए मुझे हैमर चाहिए या क्या चाहिए। फिलहाल अभी जल्दी से गेट बंद करते हैं और फटाफट से चलते हैं शॉपिंग सेंटर। ऑल राइट, तो मैं वापस से आ चुका हूँ शॉपिंग सेंटर पे और अभी मुझे जाना होगा उस ऊपर वाली शॉप पे, जैसे मैंने लास्ट टाइम हल्का सा ओपन करा था और उसके गैप में मुझे ले जाकर इस जैक को लगाना है। और ये शटर वापस से कैसे बंद हो गया पता नहीं, <laughs> दोबारा से ओपन करते हैं। ये करा ओपन, गैप में लगाया, शटर पूरा ओपन हो गया। और जैसा कि मैंने कहा था वही होने वाला है, क्योंकि बाहर बना हुआ था मोटर स्पोर्ट। हमें ये बाइक चाहिए, बट बाइक लेने से पहले इधर और कुछ इंपॉर्टेंट सामान तो नहीं है ना। ये सारी बड़ी बाइक हैं, बट ये जो है ये बच्चों वाली है, तो मुझे ये उठानी है। और अभी शायद से वो जो चेक पॉइंट्स थे वो मुझे इस बाइक पे बैठ के कंप्लीट करने के, क्या मैं इसे राइड कर सकता हूँ? रुक जाओ, इसे रखते हैं नीचे। हाँ मैं इसे राइड कर सकता हूँ। ये मैं आ गया हूँ बाइक पे और ये इसको चलाने के लिए मुझे कुछ इस तरीके से रेस देनी है और इसकी स्पीड टेस्ट कर लेता हूँ आखिरकार। ओ नाइस, इसकी स्पीड तो बहुत ज़्यादा है। मैं इजीली इस टास्क को कंप्लीट कर दूंगा। और यहाँ पर एक शॉप और है, शायद से इसे भी मैं ओपन कर सकता हूँ। फिलहाल अभी हाँ ये रहा सामने रास्ता, मुझे अपनी बाइक को नीचे ले जाना चाहिए। गाइस अब तो ये वाला चैलेंज मैं कितनी ज़्यादा मस्ती में कंप्लीट कर दूंगा ना, ये सिर्फ मैं ही जानता हूँ। फटाफट फटाफट अपनी बाइक को लेकर चलते हैं नीचे। और वो चैलेंज वाली मशीन कहाँ चली गई? एक सेकंड, शायद पीछे रह गई क्या? मुझे एक बारी पहले इससे उतरना पड़ेगा। Let's go. Okay तो ये मैं उतर चुका हूँ बाइक से, बट हाँ अभी फिलहाल रोड आ रहा है सामने से। मैं एक बारी बाइक को ना, नहीं नहीं नहीं, मुझे इसे उठाना नहीं है, मुझे इसे उठाना है। <laughs> मीन्स इसमें बैठना नहीं है, इसको उठाना है। रोड से पीछा छुड़ाते हैं, फिर आगे का काम करेंगे। ऑल राइट गाइस, तो अभी फिलहाल मैं अपनी बाइक को वापस से लेकर यहाँ पर आ चुका हूँ और मैंने इसको यहाँ पर एकदम सही तरीके से रख दिया है। अब जल्दी से हम लोग इस चैलेंज को दोबारा से start करते हैं।
Hey, ¿qué pedo contigo, hombrecito?
मैं दोबारा से पूरी बात करनी पड़ेगी मेरे को।
Why are you making so So much noise. I don't know what that weird man of yours.
ओके, तो अभी मैंने इसे दोबारा Deal कर लिया और यहाँ पर अपना मैच जो है समझ लो स्टार्ट हो चुका है।
Preparados?
अभी मुझे जल्दी से अपनी बाइक को भगा के सारे के सारे चेक पॉइंट्स कलेक्ट करने हैं और इस रेस को या फिर इस इस बंदे को मेनली हमें एंटरटेन करना है यार। मतलब हमारे लिए तो ये रेस हो रही है, एक बहुत तगड़ा चैलेंज हो रहा है। बट हाँ जो भी है, इस चैलेंज के बाद हमें एक बहुत तगड़ा प्राइज मिलने वाला है, ऐसा उसने कहा है। शायद उस प्राइज में रॉड की की हो सकती है, मीन्स उसके केज की पैडलॉक की हो सकती है। अबे भगा यार, मैंने गलती से ब्रेक दे दी हल्की सी और बाइक अपनी पूरी रुक गई। और अभी मुझे शायद से अपनी बाइक को यहाँ से लेकर नीचे जाने, रुको इस पर से मुझे भी उतरना होगा फटाफट से। इस अबे बाइक पीछे नहीं, पीछे नहीं, जल्दी उठाओ, भागो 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 नीचे। अबे यार ये काफी ज्यादा गलत है, मुझे थोड़ा सा रास्ता पैदल क्लियर करना होगा, बट कोई दिक्कत वाली बात नहीं। बाइक को मुझे वापस नीचे रखना है, वापस इस पर बैठना है और अभी दोबारा से इसको चलाना है। Let's go. ओ भाई अरे सीढ़ी से मेरे को बाइक उतारनी पड़ेगी ना। मैं चलती हुई बाइक भी शायद उतार सकता था। पीछे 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 तेईस सेकंड बचे हैं भाई, ये नहीं हो पाएगा। भगा भगा ले भाई। हेलो पिकअप नहीं है क्या इस बाइक में? देखने में तो ज़्यादा तगड़ी है, चलने में नूबड़ी सी है। Let's go. फिलहाल अभी मैं अपनी बाइक को लेकर यहाँ पर आ चुका हूँ। थर्टीन सेकंड और बचे और कितने चेक पॉइंट है भाई। हेलो ये तो खत्म ही नहीं हो रहे हैं। ओ वेट वेट वेट, शायद से ओ भाई कर दिया हमने।
¡Qué padre! Oh, it was a great race. There you have your gift. A perfect gift for an hombrecito of your age.
आ, ये क्या है? Wooden ये था प्राइस। उस रेलवे ट्रैक पे ग्रीन वुडन ग्रीन हॉर्स था, इसने मुझे प्राइज में दिया है वुडन रेड हॉर्स। आखिरकार ये हॉर्स लगने कहाँ वाले हैं यार, मेरे को कुछ समझ नहीं आ रहा है कसम से इन हॉर्स का क्या सीन है। फिलहाल मैं शायद इस हॉर्स को लेकर बाइक पे बैठ सकता हूँ। नहीं यार रुक जाओ, बाइक उठा लेते हैं पहले। ओह मेरा हॉर्स नीचे गिर, वेट वेट वेट, वो हॉर्स नीचे गिर गया तो ओए। <laughs> फाइनली गाइस मैंने कर दिखाया। वेट आप लोग को मालूम ही नहीं होगा। तो अभी से पाँच मिनट पहले पता क्या हुआ था, जब हम लोग बाइक रेस कंप्लीट कर कर आए थे उसके बाद जो हमें प्राइज़ मिला था, वो प्राइज़ जब मैंने कैरी करा तो उसके बाद ना वो इस फट्टे के इस मतलब इस पीस के नीचे आके गिर गया और उसको मैं रेड हॉर्स को दोबारा उठा नहीं पा रहा था। तो मुझे लगा इंपॉर्टेंट चीज़ होगी और ये कोई ग्लिच की वजह से मिस हो गई, इसलिए मैंने पूरा का पूरा राउंड सेम टू सेम उसी तरीके से दोबारा खेला। बट हाँ रेस मैंने दोबारा से कंप्लीट कर दिया है और इस बारी मैं अपनी बाइक को ना वहां से दूर ही रखने वाला हूँ। हाँ यहीं पर हम लोग अपनी बाइक को छोड़ते हैं और अभी जल्दी से चल के मैं ये रेड वाला हॉर्स कलेक्ट कर लेता हूँ। वैसे मुझे कोई आइडिया नहीं है कि ये किस काम आने वाला है, बट ठीक है इसको अपनी वैन में ले जाके रखते हैं। और ये वाली जो बाइक है ना इसको भी मैं अपनी वैन में ले जाके रखने वाला हूँ ताकि हम लोग अब जो बाकी लोकेशंस पर भी जाएंगे वहां पर भी ये अच्छे से काम आने वाले हैं। हम लोग फुल स्पीड में भाग भाग के सारा सामान ढूंढेंगे और रॉड हमें पकड़ भी नहीं पाएगा। बाकी यार ऊपर एक शॉप और थी, मुझे एक बार वहां पर भी चलना चाहिए। रोड ऊपर से ही आ रहा है, मुझे लेफ्ट साइड से नहीं जाना है, मैं राइट साइड से चलता हूँ। एक बार चल के देखते हैं कि आखिरकार उस शॉप के अंदर है क्या। बाय the way मेरी एक रिक्वेस्ट है फॉर टीम कैप्लेरियंस जिन्होंने इस गेम को बनाया है, guys please fix this glitch as soon as possible.
दिल से बुरा लगता है यार इतना सब कुछ करने के <laughs> बाद हाथ से चीज़ निकल जाए। बाकी ठीक है, ये वाला शटर तो मैंने आके ओपन कर दिया है। और ओ वाह, मैंने एक मॉल की शॉप आके खोल दी। लेट्स गो ये एक कपड़ों की दुकान है और यहाँ यहाँ पर एक शवल है। लेट्स गो शवल हमारे काम आने वाली है। यहाँ पर शवल है, यहाँ पर और कुछ काम का अगर देखो, यहाँ पर एक फिशिंग रोड है जिसके थ्रू मैं नीचे फिशिंग कर सकता हूँ। लेट्स गो अभी जल्दी से हम लोग चलते हैं नीचे फिशिंग करने के लिए और देखते हैं कि आखिरकार उस फिश से हमें क्या ओ हाँ ऐसा भी हो सकता है कि जो फिश है क्या पता उसके अंदर कोई की पड़ा हो। लेट्स गो फिशिंग करते हैं। मुझे वैसे कोई आइडिया नहीं है कि क्या मैं इन फिश को सही में पकड़, यहाँ पर एक गोल्ड वाली फिश है पक्का। ए, एक सेकेंड, अच्छा मुझे बस क्लिक करना था एंड ये सीधा चले जाएगा वहाँ पर। फिश यहाँ पर मेरे पास आ चुकी है। मैंने एकदम सही टाइम पर खींचा बट कुछ भी कलेक्ट नहीं हुआ। रॉड ना आ जाए भाई, दिक्कत ही हो जाएगी। अ, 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 कोई भी फिश मेरे पास नहीं आ पा रही है। दोबारा से मैं एक बारी डाल के देखता हूँ इसको, हुक को। एंड यहाँ पर गोल्ड वाली फिश आ गई है अच्छे से, एकदम हुक भी हो गई है वो। आज ये क्या हो रहा है यार, फिश मैं उठा क्यों नहीं पा रहा हूँ? अच्छी खासी फिशिंग चल रही थी, बावड़ी पूंछ रॉड मेरे को पकड़ने के लिए आ चुका है। तो अभी मैंने रॉड से पीछा छुड़ा लिया है, वो थोड़ी देर में यहाँ पर आता होगा। उससे पहले मुझे एक आध फिश पकड़ लेनी चाहिए। मुझे अपने हुक को यहाँ पर इस तरीके से पानी में डुबोना है और इंतजार करना है किसी फिश के यहाँ पर आने का। और जैसे कोई आए मुझे इस हुक के थ्रू उसे खींच लेना है। और मैंने सीधा मैंने सीधा इस गोल्ड वाली फिश को खींचा था बट ये आके भी नहीं आ पाई यार। ऐसा नहीं हो सकता, प्लीज आजा आजा आजा, कोई तो फिश आ जाओ यार, ऐसा मत करो यार, दुश्मनी है क्या। लेट्स को ये आई, इसको खींचा, ये पक तेरी, मैं नहीं कर रहा फिशिंग, निकल भैंस की टांग। इतनी ज़्यादा मेहनत कर रहा हूँ, कुछ हो ही नहीं रहा। बाकी ऊपर एक शवल पड़ी थी, मैं वो लेकर आ रहा हूँ यार। मेरे को नहीं समझ आ रहा कैसे फिशिंग करनी है। मतलब जो फिश हुक में अटैच हो जा रही है, मैं उसे खींच रहा हूँ, वो इतना ज़्यादा क्लोज आकर भी रह जा रही है, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। फिलहाल शवल जो थी, ओके यहाँ पर ड्रॉप हुई थी, इसे उठा लेते हैं। वैसे मुझे कोई आइडिया नहीं है कि आखिर ये शवल कहाँ यूज़ होने वाली है, बट हाँ मिली है तो कहीं ना कहीं यूज़ होएगी। क्या पता हम लोग इससे वो रेलवे स्टेशन वाला जो रास्ता था उसे खोल सकें। फिलहाल अभी दो जगह मैं घूम चुका हूँ। अब हम लोग चलते हैं सीधा कैंपिंग पे, फिर उसके बाद एक जगह और है जो कि है सर्कस। लेट्स गो. तो ये मैं आ चुका हूँ अपनी नेक्स्ट लोकेशन पे जो कि है कैंपिंग। सामने मुझे एक ट्री हाउस नजर आया, अपनी गाड़ी यहाँ पर पहुंच चुकी है, एकदम मस्त जगह पे लाके पार्क करा है ना, एकदम बीच में। वाह नाइस, लेट्स गो. फिलहाल अभी मैं यहाँ से बाहर निकलता हूँ। ये जगह पर भी रोड आसपास होगा। हाँ तो वो वाला जो ट्री हाउस है ना, मैं उसकी बात कर रहा था, पता नहीं शायद से वैसे सजावट के लिए बना रखा है क्या है। फिलहाल यहाँ पर काफ़ी सारे टेंट हैं और इन टेंट के अंदर पक्का कोई ना कोई इंपॉर्टेंट सामान जरूर होगा। बाकी डर्ट है, you need a shovel to remove this dirt. Shovel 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 अपनी गाड़ी में पड़ी है, लेट्स गो. <laughs> ये भी काफ़ी सही है भाई, मैं सही टाइम पर सही चीज़ ले आया। इसको उठा, चुप बे, चुपचाप बैठ रहा है, हाँ हाँ कर रहा है बैठ के, हाँ नहीं तो बे मतलब जाके उससे फंस गया। लेट्स गो, इसको ओपन करा, पक्का इसमें से मुझे और भी है क्या यहाँ पर ऐसी और होंगी। लेट्स गो, ठीक है मुझे पता था पक्का इसके अंदर कुछ ना कुछ तो होगा। क्या पता मैं इसके अंदर से कोई एक और हॉर्स का पीस मिल जाए, बट उनसे होने क्या वाला है। रेड हॉर्स मुझे मिल चुका है, ग्रीन वाला मेट्रो के ट्रैक पे था। हो सकता है अभी तीन चार और भी हों अलग अलग कलर्स के, ब्लू ग्रीन पिंक ऑरेंज, पता नहीं, बट इनका यूज़ क्या होने वाला है। आ, फिलहाल अभी मैंने काफ़ी सारे गड्ढे हटा के देख ले, बट मुझे यहाँ पर कुछ भी खास चीज़ नहीं मिली है। मैं कम से कम 10 से 20 इस टाइप के गड्ढे खोल चुका हूँ और अभी मुझे यहाँ से एक की मिल चुकी है। और ये की का नाम क्या था? एक सेकंड रुक जाओ, ये की का नाम क्या लिखा हुआ है इस पे? एक second, key of tree house. Tree house में यानी ताला लगा हुआ था और हमें उसकी चाबी मिल गई रास्ता। ओहो भाई वाह, क्या सही टाइम पर रास्ता ढूंढा। वापस बंद, वापस बंद, अबे जल्दी हो जा आज। अबे भैंस की बंद ही नहीं हो रहा। ओह वेट भाई, वो यहाँ पर आ चुका है, रास्ता बंद। ओके वो वापस भी चला गया आके। वो तेरी काफी शरीफ था, अंदर आया ही नहीं। बाकी ये है ट्री हाउस, ऊपर जाने का रास्ता ये है। लेट्स गो, फटाफट से अभी मैं इसके ऊपर चलता हूँ। और अभी मैं आ चुका हूँ यहाँ पर, इसके अंदर ये लगेगी चाबी और ये खुल गया है ट्री हाउस। नाइस। यहाँ पर एक, ओ तेरी, वो जो हॉर्स हमें मिला ना, मैं कहता क्या घटिया प्राइस है वो। यहाँ पर लाके मुझे लगाने हैं चार पीस, यानी अलग अलग कलर के चार पीस होंगे। अबे आ रहा है क्या वो? मेरे को उसकी आवाज़ सी आई, पता नहीं वो कहाँ पर है। मेरे को सामने की तरफ में तो कहीं पर भी नज़र नहीं आ रहा, हो सकता है मेरे आसपास ही हो, ऊपर मत आइए बस। हाँ बाकी ठीक है, ये रोड की चेस्ट है, पक्का केज की की इसी के अंदर होगी। यहाँ पर कुछ पड़ा है क्या? ओ तेरी, एक तो मेरे को यहाँ मिलेगा, इसको लगाऊं क्या? ओ तो मुझको अभी ग्रीन वाला पता है कहाँ पर है, रेड वाला मेरे पास पड़ा हुआ है। अब एक और कलर बचा है, तो शायद से ये जो लूडो की गिट्टी वाले कलर होते हैं ना, ये वही है सारे के सारे, red are red green blue yellow. हाँ मैं ठीक हूँ, तो यही सारे कलर्स हैं जो कि मुझे ढूंढने हैं। बाकी मुझे इसे यहाँ ला ला के लगाने हैं और शायद से जैसे ही मैं चारों पीस इकट्ठे करके ढूंढ के यहाँ पर ला के लगा दूंगा, ये वाली चेस्ट ओपन हो जाएगी, इस चेस्ट में से मुझे की मिल जाएगी और मैं यहाँ से escape कर लूंगा। लेट्स गो. ये, ये भी, ये काफ़ी जल्दी समझ गया मैं इस गेम को। हाँ तो अभी ये वाली भी जल्दी से जाके लगा देता हूँ। तो ये मैं आया फटाफट से अंदर, इसको उठाया और अभी फटाफट से ऊपर स्ट्री पे चलते हैं और इस रूम में आकर रॉड की चेस्ट में लगा देते हैं। तो मैंने भी दो पीस लगा दिए हैं, मेरे को दो पीस और ढूंढने हैं और मेरे को भी यहाँ से नीचे जाना है। अबे चलो ओके। तो अभी सोचना ये होगा कि आखिरकार वो जो ग्रीन वाला पीस है जो रेलवे ट्रैक पे अटका हुआ है, मुझे उसे कैसे निकालना है। उसको निकालने के लिए जैसा कि मैंने बताया था, हमें शायद से ट्रैक का लीवर चेंज करना हो। काफी ज्यादा अजीब अजीब सीन है। बाकी यहाँ भी मैं इस रूम में आ चुका हूँ, मुझे अभी जाना होगा सर्कस में। दो जगह तो क्योंकि हो चुकी है, तो अभी स्टॉल बचा है और सर्कस बचा है, सर्कस चलते हैं। ऑल राइट, तो ये मैं पहुंच चुका हूँ सीधा सर्कस में, बट uh, मुझे कोई आइडिया नहीं है कि आखिर यहाँ पर हमें क्या मिलने वाला है। फिलहाल अभी अपनी गाड़ी हमने यहाँ पर खड़ी कर दी है, जल्दी से इसमें से बाहर निकलते हैं और इस जगह को एक्सप्लोर करते हैं और देखते हैं कि आखिरकार यहाँ पर मुझे क्या-क्या चीज़ें काम की देखने को मिल सकती है। फिलहाल ये वाला रूम तो बंद पड़ा हुआ है, रॉड सामने घूम रहा है, इधर टेंट जो लगा हुआ है, इस टेंट के अंदर एक बारी मैं चल कर देखता हूँ यहाँ पर कुछ काम का है या फिर नहीं। इधर एक टनल हुआ करती थी ना, बट आज मुझे वो टनल, ओ तेरी, ये कौन सा हो रहा है सामने? एक, एक सेकंड, अबे चलो ऊपर चल। Hello hello, maybe you could shelter. इसके पास एक सर्कस की चाबी देवे। अबे रोड, ओ ये भागो, बच गो बच गो। ओ तेरी भाई, ये ये कैसे कर दिया मैंने? यहाँ पे रोड नूब कहाँ से घूम के आ रहा है? <laughs> साइड से निकल गया मैं। भाई मेरे को इससे पहले पीछे छुड़ाना होगा, मेरे को मरना नहीं है। उसके हाथ में एक सर्कस की है, वो की से कोई ना कोई चीज़ तो अनलॉक होगी। यहाँ पर एक घर है, उसके ऊपर भी मैं जा सकता हूँ। चलेंगे फिलहाल वहाँ पर। अभी तो फिलहाल रोड मेरे पीछे पड़ा हुआ है, जो कि अभी शांत हो गया मेरे हिसाब से। यहाँ पर भी एक गेट है। ओ तेरी गाइस, ये देखो, ये येलो वाला हॉर्स यहाँ पर अपने पास चारों हॉर्स मिल गए। ये वाला डोर नहीं खुल रहा, और पक्का जो उसके हाथ में चाबी है ना, वो पक्का इस बस की होगी शायद से। उसकी का नाम तो सर्कस की है, वो बंदा भी मुझे सर्कस का ही लग रहा है। हाँ तो पक्का वो ये वो जो चाबी हमें मिलेगी शायद उससे जगह खुल जाएगी। फिर हम लोग येलो वाला हॉर्स भी ढूंढ लेंगे, बट ग्रीन वाले हॉर्स का अभी भी मुझे कोई आइडिया नहीं है वो मुझे कैसे मिलने वाला है। चाबी देना यार, कैसे देगा? Maybe you could shelter him. एक सेकेंड, ये होमलेस आदमी के साथ हम लोग क्या क्या कर सकते हैं? ओ मैं समझा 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 समझा, मेरे को थोड़ा सा आइडिया आया, बच गया मैं समझ गया मुझको इसके साथ क्या करना है। गाइस मुझे ना शायद से इसको रहने वहने के लिए कोई हेल्प करनी है। फॉर एग्जाम्पल मैं इसको घर तो नहीं दे सकता। वेट देखो गाइस, एक चीज़ आपने नोटिस करी या फिर रुक जाओ मैं भी एक बार चेक कर लेता हूँ। हमें ट्रेन में ना कुछ जूते मिले थे, मेरे को समझ नहीं आ रहा था वो जूते कहाँ यूज़ होंगे, और इसकी ना जो सॉक्स है वो फटी हुई है। मैं एक बार ट्राई करूँ वो शूज़, क्या पता इसी के ऊपर इसी के ऊपर यूज़ होंगे यार, क्योंकि फिर उस चीज़ का कोई यूज़ ही नहीं है ना। लेकर आते हैं उसे। वो शूज़ मुझे मिले थे रेलवे स्टेशन की मेट्रो में, मतलब मेट्रो स्टेशन की मेट्रो। अरे क्या बोल रहा हूँ मैं, पहले तो तू आ जा यार। <laughs> फाइनली रोड से पीछे छुड़ा के मैं अपनी वैन में मीन्स रोड की वैन में वापस आ चुका हूँ, और अभी मुझे जाना है सीधा मेट्रो स्टेशन। मेट्रो स्टेशन पे हम लोग वापस आ चुके हैं, और अभी मैं यहाँ से निकलता हूँ बाहर। तो अभी मुझे फटाफट से उस मेट्रो में जाना होगा, बट रोड मेरे पीछे पड़ा हुआ है। ये वाला गेट खोल के मैं मैं बेमतलब मरा जल्दबाजी के चक्कर में, ऐसा नहीं करना चाहिए था मुझे। तो अभी इसने मुझे वापस से लाकर अपने इस घटिया से लॉकर में बंद कर दिया है और फ्रिज में जमा दिया था अच्छे से, और मैं वापस बाहर आ चुका हूँ। लास्ट टाइम तो हम लोग ने सीजर से इस शटर को काट के ओपन कर दिया था, बट इस बार इसने इस पे अच्छे से प्लैंक्स वगैरह लगा दिए हैं। मुझे कोई और रास्ता ढूंढना होगा। ड्रॉर में सीजर भी नहीं होगा ना, वो सीजर तो मैं ले गया था। यहाँ पर कुछ भी काम का नहीं है फिलहाल। इधर एक गन पड़ा हुआ है शायद। It is locked. Okay मैं समझ गया, मुझे इसको किसी तरीके से ओपन करना है। कोई हथौड़ा वथौड़ा कुछ तो पड़ा होगा यार। वेट, यहाँ पर मुझे कुछ भी काम का नहीं। एक सेकेंड, ये क्या है? टाइल है you need a crowbar to move this. ओ मेरे को मैं टाइल भी मूव कर सकता हूँ। अगर मुझे यहाँ पर एक ये होता है ना स्विच बोर्ड, बट ये तो वायर कनेक्ट है, लेट्स गो, यहाँ से कुछ नहीं होगा। मुझे क्रोबार ढूंढना है अभी। ये ओ ये तो पड़ा क्रोबार, ये उठाया है, टाइल मूव होगी क्या? ओ तेरी, यहाँ तो एक मस्त टनल बना हुआ है। लेट्स गो, ये तो मैंने देखा ही नहीं था भाई। फिलहाल वो भी ऊपर ही है शायद से, उसकी आवाज़ आ रही है मेरे को बहुत तेज। फटाफट मैं ऐसे बाहर निकलता हूँ, इसे करा ओपन, इसे करा ओपन। ये मैं आ चुका हूँ बाहर, और आते ही भैया पकड़ रहा है मेरे को। ये तो तेरी ऐसे की तैसे पीछे पड़ा हुआ बुरी तरह। वो भाई चेयर अटका रखी है इसने यहाँ पे, ताकि गेट बाहर ना खुल पाए। वाह लेट्स गो, फटाफट से भी चल के मैं अपनी वैन में बैठता हूँ, इसे करते हैं बंद, और मुझे अब दोबारा जाना है मेट्रो स्टेशन। इस बारी कोई जल्दबाजी नहीं करनी, सारा काम मैं फुल एकदम आराम से करने वाला हूँ। फिलहाल अभी मुझे आसपास कहीं पर भी रोड नज़र नहीं आ रहा है। फटाफट से मैं इसको ओपन करता हूँ, चलते हैं अंदर। रोड है तो नहीं ना तू? प्लीज़ चेक करवा दे। आ, नहीं है नहीं है, लेट्स गो. यहाँ पर जैसे एक हैट पड़ी है, ये हैट भी लेके चलते हैं और उधर जो बूट है वो भी लेके चलते हैं। तो इस हैट को मैंने ला के रख दिया है वैन में। अब जल्दी से बूट्स भी लेकर आते हैं। अ, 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 बूट लेने में जा रहा था बट मुझे सामने से ना रोड आता हुआ नजर आ गया है। वो तेरी, वो तो वहीं पर रहेगा। आप किधर से आ रहा है जल्दी बता दे। ओके उधर से आ रहा है ना, ठीक है मैं उठा लूँ ना ये वापिस इधर से बताइए बेटा, बहुत मारूँ तेरी ऐसे कैसे भाग। ओके शूज़ मैंने उठा लिए हैं, वाला रास्ता खोल देता हूँ क्योंकि मुझे अबे पीछे से आके ना पकड़ ले। लेट्स गो. वो मेरे को सामने दिखा तो था और वो इधर से आ रहा है। आजा जल्दी आ जल्दी आ, मैं घूम के जाऊंगा ना फिर। आजा आजा आजा। अरे बहुत ही बढ़िया यार, एकदम मतलब मजा आ गया। लेट्स गो. अभी हम लोग चलते हैं यहाँ से घूम के। <laughs> तो अभी इन शूज़ को लाके मैंने अपनी वैन में रख दिया, गेट करते हैं बंद और जल्दी से चलते हैं हम लोग सर्कस पे। ऑल राइट, वापस मैं आ चुका हूँ सीधा सर्कस पे। शूज़ उठाते हैं और उस होमलेस मैन को ये दे कर आते हैं। शायद से ये शूज़ में ही उसका काम हो जाएगा, या तो उसे दोनों ही देना पड़ेगा या फिर शूज़ तो मुझे लग रहा है क्योंकि ऐसे शूज़ वगैरह मिलने का कोई रीज़न ही नहीं है इस horror गेम में। प्लीज़ यार इसको ले ले, ये ले। हेलो, मैं शूज़ नहीं पहना सकता तेरे को, नहीं दे पा रहा मैं। ओ हो गया, you have place one okay मेरे को दो ऑब्जेक्ट्स देने थे इस। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। आ यार ऐसे मत कर रोड प्लीज़, मेरा भाई नहीं है तू, तुम छोटा भाई। अबे यार मैं फंस गया, वेट इसको चकमा देना पड़ेगा। तू ऐसे घूम के, हाँ लेफ्ट मोड़ लेफ्ट मोड़, बहुत ही बढ़िया चला रहा गाड़ी। अरे अरे पकड़ लिया। हाँ यार ऐसा नहीं होना चाहिए भाई, मैं जीतते जीतते नहीं हारना चाहता। मेरे पास सिर्फ और सिर्फ एक चांस बचा है, हारे तो गए। ठीक है, तो इसने वापस से लाकर यहाँ पर मुझे बंद कर दिया और मुझे बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना भाई, बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना है। पता नहीं मुझे समझ नहीं आ रहा मैं बाहर कहाँ से निकलूंगा। यहाँ पर ये जो गन्स है मैं इसे भी तो नहीं ओपन कर पा रहा हूँ फिलहाल। ओ तेरी टनल थी ना यहाँ पर। अच्छा ये सारे के सारे डब्बे लगा दिए इसने, हटा तेरी ऐसे की तैसे। ये सारे डब्बे हटा के मैं इस टनल के थ्रू शायद से दोबारा escape कर सकता हूँ। ये हटाया, ये हटाया, ये हटाया। प्लैंक भी हटाना पड़ेगा अच्छे से और ये वाला प्लैंक भी हटाना पड़ेगा। और फाइनली रास्ता बन चुका है। क्राउच करके आराम से जाते हैं अंदर। सारा काम डन है, बस मुझे फटाफट यहाँ से बाहर निकलना है। बस रोड मेरे आसपास ना हो वरना मुंह पे रोड मारेगा इस बारी वो। तो अभी मैं वापस से आ चुका हूँ सर्कस पे। लास्ट टाइम मैंने उसे शूज दे दिए थे, बस ये हैट देना बाकी है। दो आइटम होते ही शायद से मैं उससे वो की कलेक्ट कर सकता हूँ। बाकी मुझे रॉड की आवाज़ इस गली से आ रही है, पता नहीं वो एकदम रियल साउंड है या फिर नहीं। बाकी हाँ अभी जल्दी से मेरे को चलना है। ये ले भाई जल्दी से ले हेड पेन और चाबी दे। ओ तेरी मिल गई चाबी, लास्ट टाइम नहीं दे रहा था और इस बारी मैंने सीधा कैरी कर ली। रोड यहीं कहीं आता होगा, मुझे जल्दी से निकलना होगा इस चाबी को लेके। वैसे निकलना नहीं है, यहीं पर वो जो गाड़ी थी मैं एक बारी पहले उसमें लगा के देखता हूँ क्योंकि सर्कस की है तो मेरे हिसाब से ये सर्कस में यूज़ होगा, अदरवाइज़ बाकी जगहों पर ये यूज़ नहीं होने वाला। फटाफट आगे चल के देखते हैं। पहले ये एरिया कितना बड़ा हुआ करता था ना, अभी चारों तरफ एकदम मस्त बाउंड्री लगा दे प्लीज। ये ओ तेरी ये की लग गए, मैं अंदर आ चुका हूँ। यहाँ पर और भी क्या चीज़ें पड़ी हैं क्या?
भैंस की वो विंडो पे पड़, ओके ये रहा। तो मुझे बस यहाँ से कलेक्ट करना है और कुछ ओपन नहीं हो रहा, फटाफट मुझे यहाँ से निकलना चाहिए। इस येलो वाले को भी ले जाके मैं फटाफट से वहाँ पे लगाता हूँ, फिर देखते हैं आगे क्या होने वाला है। ओके तो इसी के साथ मैं भागता हुआ वापस आ चुका हूँ यहाँ पर। इसको करते हैं बंद, इसको करते हैं यहाँ पे ड्रॉप, चलते हैं हम लोग सीधा कैंपिंग पे। ऑल राइट, तो मैं वापस आ चुका हूँ कैंपिंग पे। जल्दी से हम लोग एक काम करते हैं, इस येलो वाले को उठाते हैं और लेकर चलते हैं सीधा उस ट्री हाउस पे लगाने के लिए। बट हाँ, बीच रास्ते में मुझे मरना नहीं है इस रोड से, वरना बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। मैं फिर रिस्क ले रहा हूँ, मैं फिर खाली पीली के रिस्क ले रहा हूँ। अगर वो आ गया ना भाई, कसम से छोड़ेगा नहीं। और यहाँ तो भागने के लिए जगह भी नहीं है। ठीक है, काश उसने मुझे ना देखा हो, मैंने इसे यहाँ पर लगा दिया है। यार ये कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। अब बस मुझे यहाँ पे वो ग्रीन वाला हॉर्स ला के लगाना है जो कि रेलवे ट्रैक पे पड़ा हुआ था। बाकी यहाँ पर एक डोर और है, ये क्या चीज़ है इसके अंदर? फायर क्रैकर। ओ तेरी भाई, game end, game end, game end, game end. Let's go, फटाफट यहाँ से नीचे चलते हैं। बस अब आगे कोई नया चैलेंज अपने लिए ना आए। हाँ तो गाइस मैं बताता हूँ ये फायर क्रैकर हम लोग कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। बस मुझे अभी आसपास रोड ना मिले, क्योंकि अगर मैं अभी एक बार भी पकड़ा गया अपना काम पूरा खराब हो जाएगा जो भी हमने करा है। रोड आसपास तो नहीं है ना, लेट्स गो, रोड बहुत ज़्यादा दूर है। अभी मैं चलता हूँ सीधा मेट्रो स्टेशन पे। वो जो दूसरे वाला रास्ता था ना जिसे हम लोग किसी तरीके से खोल सकते थे, शायद फायर क्रैकर वहीं पर यूज़ होने वाला है। जल्दी से चल के ट्राई करके देखते हैं। रोड यहाँ पर तो खैर काफ़ी ज़्यादा दूर होगा और कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। लेट्स गो, जल्दी से मैं यहाँ पर ट्राई करता हूँ। थ्री टू वन, और इसी के साथ हमने लगा दिया यहाँ पर एक्सप्लोजिव और ये रास्ता खुल चुका है। अभी जल्दी से मैं यहाँ से आगे बढ़ता हूँ। हम लोग अभी दूसरी वाली साइड पर आ चुके हैं और शायद यहाँ पर रोड भी नहीं आ सकता। हाँ ठीक है, यहाँ पर रोड मेरे हिसाब से नहीं आ पाएगा। ये वाले सारे डोर लॉक्ड जो हैं, मुझे सामने वाले रूम में जाना होगा। बस अब यहाँ पर वो लीवर हो जिसके थ्रू हम लोग इस ट्रैक को चेंज कर पाए। रोड ने मुझे कहीं से तो देखा, वो घूम के यहाँ पर आ रहा होगा। ओ तेरी, यहाँ पर तो लीवर ही लीवर है। Zero one two three four five six seven eight nine. एक सेकंड रुक जाओ। यहाँ पर ये कौन सा ट्रैक है? वन और टू, सेकंड वाला ट्रैक है ना, तो हमें सेकंड वाले को थर्ड पे मूव करना है। सेकंड को मेरे को यार सच्ची में ये सीन नहीं पता, ट्रैक मूव हुआ है क्या? मैं एक बार ट्रेन बुला के देखूँ, ये खुलेगा? ये खुल भी तो नहीं रहा यार ये वाला। मैं चेक कैसे करूँ ट्रेन को बुलाकर? मेरे को पूरा घूम, ओ तेरी, ओ भाई रोड ऊपर से आ रहा है भाई। अबे छुपने की जगह ढूंढो। अरे यार ये क्यों बनी है? बेटा अंदर कोई छुपने की जगह है? मैं यहाँ ये छुप सकता हूँ मैं इसके अंदर ना। हाँ छुप सकता, ऐसे मत कर यार। छुप सकता हूँ मैं? नहीं, मैं उसके अंदर नहीं छुप सकता, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जो कि नहीं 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 नहीं, रोड यहाँ पर आ ही रहा है, रोड यहाँ पर आ ही रहा है। प्लीज़ इसके नीचे से आ जा। मैं इसको पागल बना सकता हूँ एक तरीके से, मेरे पास एक बहुत मस्त आइडिया है। रोड आएगा इसके नीचे से और मैं जाऊँगा इसके बगल से। एंड टाइम पे काफ़ी ज़्यादा सही दिमाग लगा दिया, वरना तो लेने के देने पड़ जाते। वैसे गाइस देखो, मुझे लगता नहीं है कि ये जो ट्रैक है ना ये चेंज हुआ है। अभी भी ये ट्रैक ऐसा है कि ट्रेन आएगी सामने से तो सीधी जाने वाली है, वो लेफ्ट नहीं मुड़ेगी। और अगर वो लेफ्ट नहीं मुड़ेगी तो मैं इसे उठा नहीं पाऊंगा। मुझे भाई लिटरली ऐसा लगा कि रोड मेरे पीछे आ गया हो। हेलो ice cream uncle, कहाँ पर हो? इसके ऐसे, ओ तेरी, आजा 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 आजा, फटाफटा तेरी ऐसे बैंड बजा दूंगा मैं। एक मिनट रुक जाओ, ट्रेन बुला के भी इसका एक्सीडेंट कराता हूँ। ओ आगे आगे आगे, हट जाओ भाई, चढ़ा इसके ऊपर भाई, इसकी टांग बदमाश बन रहा है, मार इसको, बढ़िया। तो यही है वो आखिरी वाला और जो कि मैं, ओ तेरी, ये इतनी तेज लात मैंने नहीं मारी, ये भाई इतनी तेज लात मैंने नहीं मारी, सही बता रहा हूँ। Let's go. फिलहाल अभी समझ लो अपना ऑलमोस्ट सारा काम हो चुका है, मुझे वहाँ पे जाके लीवर सेट करने हैं, बट कैसे होने वाले हैं वहाँ पर। एक तो ना देखो यहाँ पर ट्रैक तीन ही है, बट वहाँ पर ऑप्शंस बहुत सारे हैं, मतलब कुछ ऐसा कोई कुछ तो सीन है उसमें, मतलब उनको सबको एक एक करके देखना पड़ेगा क्या। यहाँ पर एक टाइम लिखा हुआ है नाइन वन फोर, ये नाइन वन फोर टाइम नहीं है एक्चुअली, कोड लग रहा है क्योंकि टाइम में दो डॉट होते हैं, बट ये लीवर का इससे कुछ लेना देना, मैं ट्राई करके देखता हूँ एक बारी नाइन वन फोर, बट अभी तो मैंने ऑलरेडी एक बारी थ्री कर दिया है, क्या पता यही ऑन होने चाहिए जो जो वहाँ लिखे हैं। नाइन फोर वन फोर नहीं नाइन वन, इससे क्या फ़र्क पड़ेगा, जैसे भी होना चाहिए ना। तो it seems that lever combination, ओ यानी नाइन वन फोर, ओ तेरी भाई यही होना था भाई साहब। Let's go, ये एकदम मस्त रास्ता बन चुका है। ओके ट्रैक अभी बदल गया है और हम लोग अभी रोड की बैंड नहीं बजानी, हमें बस वहाँ से वो कलेक्ट करना है। बट हाँ बीच रास्ते में अगर रोड गलती से लपेटा जाता है तो उसमें हमारी कोई गलती नहीं होगी। Let's go let's go let's go, फटाफट से मैं वहाँ पे चलता हूँ और इसको देखो भाई भाग के यहाँ आ रहा है, मैं वापस जा रहा हूँ। मैं एक बार घूम के आता हूँ। मैं अपनी गाड़ी को खाली पीली सर्कस में लेकर आ चुका हूँ और अब मैं वापस जाने वाला हूँ मेट्रो स्टेशन पर। रोड की जो लोकेशन है वो वापस से रीसेट हो गई होगी और वो काफ़ी ज़्यादा दूर हो गया होगा अब मेरे से शायद। ओके मैं बिल्कुल सही था। तो अभी बस मुझे फटाफट ये वाला रास्ता खोल के मेन ट्रैक पे जाना है और काश ट्रैक अभी भी स्विच ही हो प्लीज़, ऐसा नहीं होना चाहिए कि मेरे को दोबारा जाके करना पड़ेगा। मैं एक बार टेस्ट कर लेता हूँ, मैं रिस्क नहीं लूँगा कोई भी। मैं इसको अगर दबाता हूँ तो ट्रेन आने वाली है आ, मुड़ के। ओके ठीक है, रोड यहाँ से आता ही होगा, आ, इधर से नहीं आ रहा वो, रुक जाओ मैं जितनी देर में तो कलेक्ट ही कर लूँगा। नहीं मैं मरूंगा, मैं मर जाऊँगा भाई, सब खराब हो जाएगा, सब खराब हो जाएगा, रिस्क नहीं लेना। रोड को आने दो पहले, आजा भाई तू आजा। ऑल राइट, तो रोड अभी दूसरी साइड पे जा चुका है, मैं अभी से शायद से कलेक्ट कर सकता हूँ आराम से। अगर वो आए तो मुझे, ओ ओ वेट भाई नहीं, मुझे मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है कि जैसे मैं फेल होने वाला हूँ, मैं कोई ना कोई ऐसी गलती कर दूंगा जिस वजह से रोड मुझे पकड़ लेगा और सारा काम खराब हो जाएगा। मैं रोड के लिए सारे के सारे रास्ते ना काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट से कर दे रहा हूँ ताकि वो ईजिली मेरे तक पहुँच ही ना पाए। फिलहाल अभी मैं सब कुछ क्लियर करके यहाँ तक आ चुका हूँ। प्लीज़ रोड मेरे पास मत आइयो, सब हो चुका है, सब हो चुका है, प्लीज़। ओके हो गया, फाइन, फाइनली हम लोगों ने कलेक्ट कर लिया है। और, और, और ओके ये यहाँ से आ रहा है, ठीक है, अभी अभी सब कुछ क्लियर है, अभी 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 तो कोई चांस ही नहीं है फेल होने के। Let's go, इसको ओपन करते हैं। या बस धप्पा ना करे मेरे सामने आगे एकदम गलत तरीके से, जिस तरीके से गेम चला इस तरीके से चलेगा। ये मैं की वहाँ ले जाके लगाऊंगा, मतलब इस हॉर्स को वहाँ ले जाके लगाऊंगा, वुडन हॉर्स को, और अपना काम कंप्लीट हो जाएगा। बट हाँ उसके बाद भी काफ़ी सारी ऐसी चैलेंजिंग चीज़ें हैं जो कि शायद दिक्कत दे सकती है। वहाँ पर भी रोड होगा अभी, तो इतना भी ईजी नहीं है। इसको यहाँ रखो, मैप के थ्रू हम लोग चलते हैं सीधा। कहाँ कहाँ जाना था? हेलो, अबे जाना कहाँ था? कैंपिंग, कैंपिंग पे, हाँ वहीं तो था, वहाँ लेट्स गो। ओके ठीक है, तो अभी मैं कैंपिंग वाली लोकेशन पर पहुँच चुका हूँ। जल्दी से इस वुडन हॉर्स को उठाते हैं और मुझे अभी रोड को अच्छे से ढूंढना होगा चारों तरफ। वो यहाँ भी नहीं है, राइट में भी नहीं है, सामने सामने भी नहीं है, यानी मैं उस पार ईजिली जा सकता हूँ। इस रास्ते को खोल के क्राउच कर लेता हूँ। पता चला वो उस पार ऊपर ही बैठ के मेरा इंतजार कर रहा है और जैसे ही जाऊँ सीधा बोले पा खत्म खेल भाई, दिक्कत ही हो जाएगी गलत वाली। बाकी अभी मैं ऊपर आ चुका हूँ। अब बस इसके अंदर से ना मुझे चाबी मिल जाए, केज की चाहिए भाई, कुछ भी हो जाए, केज की। लेट्स गो, यही तो चाहिए था बस बस। अबे नीचे निकल, मर जाएगा भाई। हेलो, मुझे ऐसा लग रहा है कि रोड ना लेफ्ट साइड से आ रहा है। मैं फिर भी रिस्क लूंगा, भाड़ में जा सब, वो नहीं था। ओके तो फाइनली मैं केज की लेके वापस से आ चुका हूँ अपनी वैन में। जल्दी से हम लोग चलते हैं। नहीं नहीं, मैं पहले मेट्रो स्टेशन जाऊंगा। ये जगह ना रिस्की है, यहाँ पर रोड आ सकता है। ये जगह अपने लिए सेफ है। अब मैं इसको अनलॉक कर देता हूँ। You need to travel to neighbourhood to free my clay. चल ले भाई, मेरे को क्या दिक्कत है। हाँ, you can go back the neighbourhood without your friend. Oh okay, तो सिर्फ ये अकेला नहीं है, यहाँ पर भी और भी लोग हैं क्या? ये ले, पहले इसको यहाँ पे रख। वेट, मुझे मुझे समझ आया। मेरे को ना बीच में एक आवाज़ भी आई थी। अरे भाई ये काफ़ी ज़्यादा दिक्कत है, कैंपिंग पे चलना पड़ेगा। वहाँ पर जो पहले लड़की थी ना, मुझे उसकी आवाज़ आई भी थी। वेट मैं दिखाता हूँ, एक सेकेंड। मुझे उसकी आवाज़ आई थी यार, मैंने ध्यान नहीं दिया उस पर कसम से। एक सेकेंड एक सेकेंड, बस रोड सामने से ना आ रहा हो। मुझे उन्हें अपने साथ कन्विंस करके ले जाना होगा। मैं एक तो उनको बचाने आ रहा हूँ ऊपर से मैं, ये क्या बात है। ठीक है, फिलहाल मेरे को पहले रोड को चकमा देना होगा। वो जो लड़की है ना, उसकी आवाज़ मेरे को यहीं कहीं से आई थी, तो क्या वो यहीं कहीं पर ऐसे नहीं, ये तो ऐसे स्पॉट है मतलब घूमने फिरने वाला, बट वो यहाँ पर, ये देखो, ये ये आवाज़ आई थी।
Jay, it's you?
अच्छा, ये पौधा बन के यहाँ छुप के बैठी हुई है।
What happened the other day? How do you think of jumping with the van running?
मैं छुप जाता हूँ यार, वो सब छोड़ो, पहले मुझे इस बावड़ी पूंछ रोड से पीछे छुड़ाना होगा, तभी मैं इनसे बात कर पाऊंगा। ऑल राइट, तो अभी मैं रोड से जैसे जैसे पीछा छुड़ा के वापस से इससे बात करने आ चुका हूँ।
Jay, it's you?
Yes it's me.
What happened the other day? How do you think of jumping with the van running?
अच्छा, the truth is that your brother Charlie jump without problems. आई तो अबे इतना टाइम ही है मेरे पे।
How? So that was what Charlie wanted to tell me? Where is he? I, I mean, is he okay?
Charlie, yes yes yes, don't worry, is fine. And how are you lying here? I care more about you, a girl with your class inside a bus. हाँ ये बोलते हैं।
Yes, in
अबे ये कह रही है कि मुझे उस वैन में नहीं जाना। मुझे इसे कैसे समझाऊं यार, एक तो पढ़ने का टाइम भी नहीं दे रहा यार, ये तुरंत आ जा रहा है। ये सच्ची में काफ़ी ज़्यादा अजीब सी प्रॉब्लम है। मैं मेरे को उसे अपने साथ ले जाने के लिए उसे अच्छे से समझाना होगा। अच्छे से समझाने के लिए टाइम चाहिए, मतलब पर ये ऐसी तैसी करा दे रहा है।
Jay, you?
रुक जाओ, दोबारा बात करता हूँ। Yes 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 me all right तो फाइनली जैसे तैसे मैंने इसको भाई भाई भाई, अभी मैंने इसे बता दिया कि हमें साथ चलना चाहिए, तभी हम लोग उसको बचा पाएंगे।
What? Hi, I'll follow you.
ओके, तो अभी वो मुझे नहीं फॉलो कर रही है, वो खुद से ही उस वैन में जाकर बैठ चुकी है। मुझे बस अभी रोड से पीछा छुड़ाना है और उस वैन को लेकर जाना है। आ, वो जो दूसरा वाला लड़का था ना, इसका भाई इस लड़की का, उसको ढूंढने के लिए, मैं उसका नाम भूल गया पता नहीं कैसे। ओके, तो फाइनली मैंने रोड से भी पीछा छुड़ा लिया है और ये जगह को भी पूरा अच्छे से चेक कर लिया है। मुझे मोटे वाला लड़का नहीं नजर आ रहा। मेट्रो स्टेशन पे चल के एक बार अच्छे से चेक करते हैं। हम्म, ये तो अपना वैन में आकर बैठ गई है और मैंने मेट्रो स्टेशन भी सही से चेक कर लिया है। नेबरहुड में जा नहीं सकता, शॉपिंग सेंटर रह रहा है और सर्कस रह रहा है। सर्कस पे भी एक बारी चल के चेक करते हैं। फाइनली मैं सर्कस पे वापस आ चुका हूँ। यहाँ पर दरवाजा मैंने खोल दिया वैन का। यार वो अब इस लड़की को दोबारा ना पकड़ ले, मतलब कि अपने तीनों दोस्त इस बारी, मतलब किडनैप तो एक ही हुआ है बट बाकी जो दो हैं वो डर के मारे छुप के यहाँ पर बैठे हुए हैं और मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है कि उनको आखिरकार कैसे बचाया जा सकता है। फिलहाल ये वाला एरिया मैंने चेक कर लिया, ये वाला एरिया चेक कर लिया, सामने से रोड आ रहा है इसलिए मुझे दूसरे रास्ते से जाना होगा। इधर ऊपर एक सीढ़ी जा रही है, इस रूम में जाके देखता हूँ। नहीं है इसमें भी, ये वाला तो गेट ही नहीं खुल रहा है। बाकी ये वाली जो बिल्डिंग है ना, ये मुझे थोड़ी सी यूनिक सी दिख रही है और इसके ऊपर से एक वायर जाता है जो कि सर्कस में गिरता है। बट हाँ, इस बिल्डिंग में जाने का रास्ता पहले तो यहीं से हुआ करता था, but oh wait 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 wait, अभी भी यहीं से है। बस हाँ, थोड़े से बैरियर्स लगा दिए जिस वजह से मुझे घूम के जाना होगा। यहाँ से राइट मुड़ते हैं। ओके, तो ये काफ़ी ज़्यादा चेंजेस कर दिए हैं इस रास्ते में, तभी मैं नहीं समझ पा रहा था। तो भी बस एक ये लास्ट बिल्डिंग रह गई है सर्कस में, फिर इसके बाद हम लोग चलेंगे शॉपिंग सेंटर में उस मोटू को ढूंढने के लिए, क्योंकि मुझे वो कहीं पर भी नहीं मिल रहा है। ये वाला गेट भी ओपन नहीं होगा, इसके ऊपर भी एक रूम और रहता है, अगर वो ओपन हो जाए तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहेगा। सीढ़ी पे मैं चढ़ नहीं पाऊँ, नहीं चढ़ पाऊँगा। लेट्स गो। सीढ़ी पे भी मैं चढ़ के ऊपर आ चुका हूँ, बट अभी तो वो वायर भी नहीं जा रहा ना जो सर्कस में गिरता है। ये क्या पड़ा हुआ है?
Jay, is that you?
ओ तेरी, यही है क्या? अबे भाई कहाँ छुप के बैठा हुआ है?
What happened?
अगर वो ऊपर आया, ओ तेरी, ओ भाई मैं यहाँ से निकल सकता हूँ ना, जंप मार दूँ ना भाई, सुसाइड तो नहीं हो जाएगा? और ओ भाई अटक गया, वो अटक गया। अबे बात करना, अबे बात कर यार, यहाँ से बात करने में क्या दिक्कत है भाई। बाकी अभी ना फिलहाल मुझे रोड के नीचे जाने का इंतजार करना होगा, क्योंकि कोई ना कोई रास्ता तो यहाँ पर जरूर होगा जिस रास्ते के थ्रू मैं वापस छत पे जा पाऊंगा। बाकी अगर ये मोटा यहीं से बैठे बैठे मेरे से बात कर लेगा तो उसको क्या प्रॉब्लम हो जाएगी यार, मेरे को समझ नहीं आ रहा। फिलहाल अभी वो यहाँ से नीचे जा चुका है शायद से, और कोई भी गड़बड़ हुई मैं नीचे गिरूंगा, मरूंगा या नहीं ये तो मुझे नहीं पता। बाकी हाँ वो वापस ऊपर आ रहा है, ये मुझे अच्छे से पता है। लेट्स गो, वो यहाँ से ऊपर आ चुका है, मैं नीचे कूद जाता हूँ क्योंकि अब वो मुझे देख के शायद नीचे आएगा, कूद के ना आ जाए बस। यार वो छत पे क्या कर रहा है, अटक ही गया क्या? इसको देखना एक बारी, मैं वेट कर रहा हूँ, ये नीचे उतर के आया, छत पे आके पगला गया, अपना भी टाइम वेस्ट कर रहा है, मेरा भी टाइम वेस्ट कर रहा है। मैं इसके पास जाऊंगा, मेरे को पकड़ लेगा। मैं, मैं इसको रुक जाओ थोड़ा सा पागल बनाता हूँ। ओके ओके ओके, तो अभी उसने मेरे को देख लिया और शायद से भाग कर नीचे आ रहा है मेरे पीछे पीछे। सारी सीढ़ियाँ उतर के नीचे आ गया और नीचे उतरने में पता नहीं कितना टाइम लगा इसने। अब मैं क्या करूँगा, इसको इधर से लेकर जाऊँगा और वापस आके ऊपर चढ़ जाऊँगा, जब तक ये पीछे घूमता रह जाएगा। पहले तू आ जा, एकदम क्लोज आ जा, मेरा काम एकदम मेरे को पूरा डन चाहिए, मुझे इस काम में भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं चाहिए। अबे इधर रास्ता ही बंद था, ये तो मैं भूल ही गया था। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, इसको थोड़ा सा और बाहर लेकर आते हैं। तो अभी मैंने उससे दोबारा से पीछा छुड़ा लिया है। I hope उसने मुझे अभी तक नहीं देखा होगा और मैं भाग के वापस से उस जगह पे आ चुका हूँ। बस मुझे ना अभी चुपचाप से बैठ के ऊपर जाना होगा, क्योंकि अगर मैं ऐसे खड़े होके चलूंगा तो शायद से वो मुझे स्पॉट कर लेगा बहुत ईजिली। तो देखो भाई अभी मैंने देख लिया रोड यहाँ से आ रहा है, अपने पास बहुत ज्यादा टाइम है इससे बात करने के लिए, जल्दी बात कर।
Jay, is that you? Yeah, let's go.
okay तो फाइनली मैंने इसे कन्वाइंस कर लिया है। अभी जल्दी से मुझे इसे लेकर यहाँ से निकलना होगा। शायद से रोड सामने ना आ रहा हो, बट ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, अभी पूरा रास्ता क्लियर है, हम लोग यहाँ से निकल सकते हैं। मुझे बस इसे अपनी वैन तक लेकर चलना है और भाई पीछे देख के चलूंगा, वो कहीं से भी आ सकता है ना, इसलिए। आ, राइट साइड में भी गया था वो। अरे आ रहा है ना तू सीढ़ी उतर के, पता चला मेरी बैंड बजवा दे। यहाँ पर रोड नहीं है, यानी मैं इधर से रिस्क कोई नहीं है, हमें सामने से डर है, वो सामने से भाग कर आ सकता है। Let's go let's go let's go. अभी फटाफट से ना मुझे वैन में चल के बैठ जाना चाहिए, क्योंकि ये तो अपना आता रहेगा, इसको रोड कुछ नहीं कहने वाला क्योंकि ये छुपा हुआ है, प्रॉब्लम मुझे है। तो फाइनली अभी हम लोग यहाँ से समझ लो escape कर चुके हैं। मैंने, अ, माइक को बचा लिया है, चार्ली को बचा लिया, लिज को बचा लिया है, सारे फ्रेंड्स हमने, अ, रेस्क्यू कर दिए हैं। अब बस मुझे रोड को परेशान करते रहना है इधर से उधर और इससे बचते रहना है ताकि वो मोटा आराम से इस वैन में आकर बैठ जाए और हम भी अपना सेफ रहें यहाँ पे। वैसे वो ज़्यादा दूर भी नहीं है, ऑलमोस्ट वो आधा रास्ता पहुंच ही चुका है। आजा आजा रोड आजा, कोई दिक्कत नहीं। ऑल राइट, तो ये तो फिलहाल अभी यहाँ पर आकर बैठ गया है। अभी मुझे, अरे यार ये फिर आ गया यहाँ पे। अब बस मुझे एक बारी रोड को और थोड़ा सा चकमा देना है और उसके बाद मैं यहाँ से निकल सकता हूँ। हाँ वो पीछे वाली साइड पे अभी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे बस अपनी वैन में बैठना है और सीधा निकल।
Huh?
अ, it's not a good time, ऐसा मत कहो यार, ऐसा नहीं ऐसा नहीं ऐसा नहीं ऐसा नहीं। Let's go, अभी निकलते सीधा नेबरहुड के लिए। केज की पहले मेट्रो स्टेशन चलो, वो जगह सेफ है। हाँ तो केज की मैंने यहाँ पर गिराई थी। अबे ये क्या ग्लिच है यार, कहाँ चली गई केज की? ये पड़ी, ये पड़ी। भाई ये बड़ा ही गलत बनाया पता है सही में, ये उठेगी भी नहीं। ओह फाइनली उठ गई। भाई इस चीज़ का ध्यान रखना अगर आप लोग भी गेम खेल रहे हो, वरना कुछ हो भी नहीं पाएगा। आ, you need travel to neighbourhood to free Mike. ठीक है मैं नेबरहुड चलता हूँ। ओ भाई अगर वो केज की मान लो थोड़ा सा और सेंटर में होती तो वो तो मैं उठा ही नहीं पाता ना दोबारा। तो फाइनली हम लोग आ चुके हैं वो वापस से नेबरहुड पे और हमने इसको भी रेस्क्यू करा दिया है।
Yes! Thank you.
We have come home. All together.
oh Finally.
<laughs> We are a great team.
पीछे कोई प्रॉब्लम है क्या? मेरे को लग रहा है कुछ तो।
Hi, kids.
No!
Did you think I'm dumb?
अभी तुम चारों गए।
We are a great team.
Please.
ओ भाई। चारों को फिर से पकड़ लिया और फ्रीज कर दिया। ओ भाई साहब, ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया एंडिंग थी और ये कोई टेस्ट ट्यूब में कुछ तो पड़ा हुआ है। मैं ठीक हूँ क्या? एक सेकेंड, ये टेस्ट ट्यूब खोल के मेरे को इनके ऊपर डालनी तो नहीं है? मुझे समझ नहीं आ रहा मुझे इस टेस्ट ट्यूब का क्या करना है। मैं बाहर ही तो निकला था, मैं बाहर निकला, वो गाड़ी लेके चला गया। हमारे हाथ में एक टेस्ट मतलब ट्यूब रह गई, उसमें कुछ तो लिक्विड है। तो फाइनली हम लोगों ने escape कर लिया, बट escape करके भी escape नहीं कर पाया। ओवरऑल देखा जाए तो एक हैप्पी एंडिंग नहीं हुई है इस गेम की, यानी आइसक्रीम 4 में और खतरनाक कुछ होने वाला है। गाइस मुझे कोई आइडिया नहीं है कि आखिर ये क्या हुआ, मतलब हम लोग escape करके भी escape नहीं कर पाए। वो ice cream UNCLE हम चारों बच्चों से बहुत ज़्यादा तेज निकला, वो आगे गाड़ी में बैठा हुआ था और जैसे हम लोग अपने घर पे पहुंचे उसने फिर से सबको फ्रीज करा और पकड़ के ले गया भाई। <laughs> अब पता नहीं क्या होने वाला है इसके नेक्स्ट चैप्टर में। बाकी आज के इस वाली वीडियो में इतना ही। आई होप आपको ये वाली वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को जाके लाइक करना। एक हैप्पी एंडिंग नहीं हुई है बट हाँ फिर भी सिक्स लाख लाइक का गोल है, कंप्लीट कर देना। जो चैनल पे नहीं सब्सक्राइब करना, मुझे कमेंट में जाके जरूर बताना आपको ये वीडियो कैसी लगी। बाकी आज के इस वाली वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।